हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज मैं आपके लिए बिना दूध, बिना क्रीम, बिना condensed milk के eggless super spongy mango cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। सिर्फ आम और घर के कुछ ही चीज़ों से आप ये लाजवाब केक घर पर बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रखना है। तो कढ़ाई के अंदर मैंने सिर्फ स्टैंड रखा है और इसे हम मीडियम फ्लेम पर गर्म होने देंगे, तब तक केक का बैटर बनाएंगे। तो मैंने एक कप अल्फांसो मैंगो के पीसेस लिए हैं और इसे हम डालेंगे ग्राइंडर जार में। जितना अच्छा आप फल लेंगे, आम लेंगे, उतना ही अच्छा आपका केक बनेगा। आधा कप लेंगे हम नॉर्मल शुगर जो घर पर रोज़ इस्तेमाल करते हैं। आधा कप डालेंगे, मीन्स आधा कप से थोड़ा कम हमने लिया है तेल। पूरा आधा कप भरकर नहीं लेना है, थोड़ा कम लेना है। ये रिफाइंड ऑयल है और इसे हमें अब ब्लेंड करना है। तो बिल्कुल इसकी स्मूथ पेस्ट होने तक हमें इसे पीस लेना है। और जैसे हम इसे पीसेंगे ना, तो आम की जो प्यूरी है उसमें बहुत ही अच्छी एरिएशन आएगी और ये फ्लफ़ी सा मिश्रण हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। इसे हमें एक बोल में ट्रांसफ़र करना है और आप देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी ये पेस्ट बन चुका है। अब हमें इसके अंदर डालना है मैदा, लेकिन मैदे को हमें स्ट्रेन करके डालना है। तो हमने एक स्ट्रेनर रखा है, इसके अंदर डालेंगे हम एक कप मैदा, साथ ही डालेंगे one and the half teaspoon baking powder. तो यहाँ पर मैंने one and the half teaspoon डाल दिया है। वन फोर टी स्पून डालेंगे बेकिंग सोडा। सोडा हमें इसमें कम ही डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो आपका केक कड़वा हो जाएगा, इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और अब हमें इसे पहले मिक्स कर लेना है और फिर छानना है। तो इस तरीके से छान कर आप इस्तेमाल करेंगे मैदा, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडे को, तो इसमें अच्छे से ये मिक्स हो जाता है और मैदा और भी ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाता है। अब हमें इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स करना है। दोस्तों ध्यान रखना है कि आपको इसे जल्दी जल्दी या स्पीड में नहीं मिलाना है, धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है। और दोस्तों इस केक को ज़्यादा फ्लफ़ी, ज़्यादा सॉफ्ट, ज़्यादा स्पॉन्जी बनाने के लिए हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे जो है विनेगर। तो अगर आपके पास विनेगर नहीं है दोस्तों तो आप इसमें लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ वन टेबल स्पून विनेगर और इससे अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों जैसे आप इसमें विनेगर डालेंगे इसमें एक एरिएशन होगी जिससे आपका जो बैटर है थोड़ा सा वाइटिश कलर का हो जाएगा और ये रिएक्शन ही हमारे केक को बहुत ही स्पॉन्जी बनाता है और इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आए इसके लिए हम इसमें दो चम्मच milk powder डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर जार में थोड़ा सा ये जो पेस्ट था आम का लग चुका लगा हुआ था, तो मैंने थोड़ा सा पानी डालकर हिलाकर इसमें डाला है, लगभग दो से तीन चम्मच जितना, क्योंकि milk powder डालने से जो हमारा बैटर है वो थोड़ा सा थिक हो जाएगा, इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। अब इसे हमने फिर से मिक्स कर लिया है हल्के हाथों से। अब केक टिन में डालने से पहले हमें इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस करना है और थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके इसे अच्छे से फैलाना है।
तो इस तरीके से अगर आप केक बनाएंगे तो आपको ना ही केक, ये जो बेकिंग पेपर या पार्चमेंट पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए हमने केक का बैटर इसमें डाल दिया है और इसे डालने के बाद थोड़ा सा हम टैप करेंगे, जिससे कि इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा एयर बबल होगी वो हट जाएगी। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से टैप कर लिया है। अब इसके ऊपर डालेंगे हम tutti frutti, आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे डालेंगे कढ़ाई के अंदर। तो कढ़ाई ने अच्छे से मतलब कढ़ाई अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है और इसके अंदर हमें ये केक का टिन डालकर इसे मीडियम फ्लेम पर लगभग 35 टू 40 मिनट के लिए बेक करना है। और जैसे जैसे ये बेक होगा आप देख सकते हैं हम कढ़ाई में ही इसे बेक कर रहे हैं और ये केक किस तरीके से फूल रहा है। मैंने पूरा कैमरा ऑन रखा है ताकि आपको दिखा सकूं कि कढ़ाई में भी बहुत अच्छा केक बनता है, बहुत ही सुपर स्पॉन्जी। और ये बिना अंडे का eggless केक हमने mango से बनाया है जो बहुत बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। ये देखिए हमने यहाँ पर एक स्टिक डालकर देखा, अंदर चेक किया तो ये अच्छे से क्लीन बाहर निकली है। इसका मतलब ये बन चुका है केक। और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे। ये देखिए जो केक है वो अब ठंडा हो चुका है और इसमें बहुत ज़्यादा सॉफ्टनेस आती है। दोस्तों ये केक खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर इसे अब डीमोल्ड कर रहे हैं। तो साइड के एरिया में आपको चाकू से थोड़ा सा लूज़ कर लेना है और इसे एक प्लेट में पलट देना है। दोस्तों इस केक को बनाने के लिए ना ही हमें फूड कलर की ज़रूरत पड़ती है, ना ही कोई फ्लेवर की, मतलब बिना एसेंस के भी आप ये केक बना सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए जो केक है कितना सॉफ्ट है, मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। और इस तरीके से आपको कोई भी नहीं बताएगा कि केक कितना सॉफ्ट बना है। मैंने लगभग 4 से 5 बार आपको यहाँ पर केक को टच करके दिखाया है। इसमें बहुत ज़्यादा सॉफ्टनेस आ चुकी है, बहुत ही ज़्यादा spongy cake बना है। और दोस्तों प्लीज़ एक बार इस केक को इस तरीके से बनाकर देखिएगा, पक्का आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए कट करके देखते हैं अंदर से इसका स्पॉन्ज कैसा है, ये भी देख लेते हैं। तो काटते ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि केक कितना सॉफ्ट है। और अंदर से इसका जो स्पॉन्ज, इसकी जो जाली है वो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हमने अंडा डालकर ये केक बनाया है। तो दोस्तों इसे आप एक बार बनाएंगे ना, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। ये देखिए कितना बेस्ट लग रहा है और बिना कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हमने बहुत आसानी से ये केक बनाया है। आप सभी जगह पर देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली ये कुक हुआ है, बेक हुआ है। और यहाँ पर हमने ओवन का भी इस्तेमाल नहीं किया है। अंदर से स्पॉन्ज, इसकी जाली आप देख सकते हैं और पीछे की साइड भी, मतलब नीचे बॉटम पे भी ये बहुत अच्छे से बेक हुआ है। ये देखिए मैं आपको सभी जगह पर इस इसे दिखा रही हूँ केक को अलट पलट के।
तो है ना बहुत ही बढ़िया केक। तो दोस्तों इसे आप ज़रूर एक बार बनाइएगा। बनाने के बाद हमें बताइएगा कि आपसे ये कैसा बना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो दोस्तों इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।